नमस्कार, आप देख रहे हैं NMF news, मैं आपके साथ शबनम। इस वक्त की बड़ी खबर जम्मू कश्मीर से आ रही है, जहां एक बार फिर आतंकियों ने बड़े हमले को अंजाम दिया है और मजदूरों पर गांदरबल में हमला बोल दिया है। टारगेट किलिंग की गई है। बताया जा रहा है कि आतंकियों ने मजदूरों पर ताबड़तोड़ फायरिंग की। टनल का काम वहां मजदूर कर रहे थे और फायरिंग में एक डॉक्टर समेत छह मजदूरों की मौत हो गई है। अभी तक सात लोगों के इस फायरिंग में बताया जा रहा है कि सात लोगों पर यह टारगेट किलिंग की गई है, जिसमें एक डॉक्टर शामिल है, बाकी मजदूर और वहां के स्थानीय लोग शामिल हैं, जिसमें से दो की मौके पर ही मौत हो गई, बाकियों को अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया है। सेना ने तुरंत मोर्चा संभाल लिया है और जैसे ही जम्मू कश्मीर में ये आतंकी हमले की खबर सामने आई है, दिल्ली तक एक्शन मोड में आ गया है। अमित शाह इस हमले पर भड़क उठे हैं। कहा जा रहा है कि omar abdullah की सरकार को बने वक्त बीता नहीं और आतंकियों ने जम्मू कश्मीर में मोर्चा संभाल लिया है और हमले शुरू कर दिए हैं। बताया जा रहा है कि एक महीने पहले से ये आतंकी रैकी कर रहे थे और टारगेट किलिंग ये की गई है। बताया जा रहा है कि सारे बाहरी लोग हैं जिन जिन पर आतंकियों ने फायरिंग की है, निशाना लगाकर फायरिंग की है और बिहार यूपी के ये मजदूर बताए जा रहे हैं। जम्मू कश्मीर के गांदरबल में हुए आतंकी हमले पर गृह मंत्री अमित शाह ने दुख जताया है। अमित शाह ने कहा, इस जघन्य कृत्य में शामिल लोगों को बख्शा नहीं जाएगा, उन्हें सुरक्षा बलों की कठोरतम कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। बता दें कि गांदरबल में एक बार फिर टारगेट किलिंग का मामला सामने आया है, जब आतंकियों ने टनल मजदूरों पर धुआंधार फायरिंग कर दी, जिसमें एक डॉक्टर के अलावा छह श्रमिकों की मौत की बात कही जा रही है। तो अमित शाह ने इस मामले पर गुस्सा जाहिर किया है। बाकायदा उन्होंने ट्वीट किया। ट्वीट करते हुए क्या कुछ लिखा अमित शाह ने, आपको वो भी बताते हैं, क्योंकि इस मामले पर सियासत भी पूरी तरह शुरू हो गई है। अमित शाह ने ट्वीट करते हुए लिखा, जम्मू कश्मीर के गांदरबल में नागरिकों पर किया गया नृशंस आतंकवादी हमला कायराना हरकत है। इस जघन्य कृत्य में शामिल लोगों को बख्शा नहीं जाएगा और उन्हें हमारे सुरक्षा बलों की कठोरतम कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। गृह मंत्री ने इस हमले में लोगों की मौत होने पर दुख जताया है, उनके परिवारों के प्रति अपनी संवेदना व्यक्त की है। उन्होंने कहा है, मैं घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की प्रार्थना करता हूं। तो इस मामले पर अब सियासत भी शुरू हो गई है। सिर्फ अमित शाह ही नहीं, अब rahul gandhi ने भी ट्वीट किया है। rahul gandhi ने भी इस आतंकी हमले पर दुख जाहिर किया है। rahul gandhi ने ट्वीट करते हुए लिखा, जम्मू कश्मीर के गांदरबल में आतंकी हमले में एक डॉक्टर और प्रवासी मजदूरों समेत कई लोगों की हत्या बहुत ही कायरानापूर्ण और अक्षम्य अपराध है। सभी शोकाकुल परिवारों के प्रति अपनी गहरी संवेदनाएं व्यक्त करता हूं और घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की आशा करता हूं। आतंकियों का ये दुस्साहस जम्मू कश्मीर में निर्माण का क्रम और लोगों का विश्वास कभी नहीं तोड़ पाएगा।
आतंकवाद के खिलाफ इस लड़ाई में पूरा देश एकजुट है। तो rahul gandhi ये कह रहे हैं कि जो आतंकियों ने कायराना हरकत की है उन्हें बख्शा नहीं जाना चाहिए, कि jammu kashmir में जो ये हरकत हुई है उस पर पूरा देश आग बबूला हो उठा है। बताया जा रहा है कि जो सात लोग इस हमले का निशाना बने हैं वो बाहरी लोग हैं और तीन सौ सत्तर जब यहां से हटी तो jammu kashmir में बाहरी लोगों को बसने का भी मौका मिल गया, यह अधिकार मिल गया कि कोई भी वहां जाकर जमीन खरीद सकता है, वहां जाकर रह सकता है, क्योंकि विशेष राज्य का दर्जा वापस हटा दिया गया। अब ऐसे में जो मजदूर थे वो बाहरी मजदूर थे, आतंकियों ने घात लगाकर उन पर निशाना फायरिंग कर दी, ताबड़तोड़ फायरिंग की गई है जिसमें छह लोगों की मौत की खबर सामने आ रही है। फिलहाल सेना ने भी मोर्चा संभाल लिया है, आतंकियों की तलाश के लिए जगह-जगह मोर्चेबंदी कर दी है, ताबड़तोड़ सेना का एक्शन लिया जा रहा है और जल्द ही आतंकियों को भी ढेर किया जाएगा। कहा जा रहा है कि पाकिस्तान की इस कायराना हरकत पर मुंहतोड़ जवाब मोदी सरकार की तरफ से दिया जाएगा, क्योंकि अमित शाह इस हमले के बाद काफी भड़के हुए हैं और जल्द ही हाई लेवल मीटिंग भी बुलाई जा सकती है जिसमें आतंकियों को कमर तोड़ने वाला फैसला, उन्हें तबाह करने वाला फैसला लिया जा सकता है। तो जिस तरीके से अब यह आतंकी हमला हुआ है उस पर राजनीतिक पार्टियां, तमाम नेता भी दुख जता रहे हैं। अमित शाह ने सख्त से सख्त एक्शन के आदेश दे दिए हैं। अब देखना यह होगा कि जल्द ही आतंकियों को कहां से कैसे ढूंढ कर निकाला जाता है, उनको कैसे ढेर किया जाता है। फिलहाल तमाम खबरों की अपडेट के लिए आप बने रहे हमारे साथ। नमस्कार।